मैं तेरी तलाश में भटकता फिरूं तू कब। अरे गुरु,
हम्म
ये क्या बात हुई? हम तो सच में जेल में हैं।
अबे कल से एक ही बात बके जा रहा है। कहा ना अपनी चाल थोड़ी उल्टी पड़ गई। सच कहूं तो हमारा कॉन्फिडेंस ना हद से ज्यादा ही बढ़ गया था।
गुरु, तुमसे मिलने के बाद ही ना हमारी लाइफ के एल लग गए हैं।
अबे ये पागल कौन है बे? हम दोनों जेल में हैं या पागल खाने में?
ये पागल खानों का जेल है। हम गुरु, ये जाना पहचाना लग रहा है।
क्या मालूम।
हाँ, आपने ठीक समझा। हाँ, वो है फिल्म स्टार आमिर खान।
ये ठीक कह रहा है गुरु। पता है इसने क्या किया था?
हाँ,
एक आदमी पे गाड़ी चढ़ा दी, इल्जाम ड्राइवर पर दे दिया।
<laughs> इसीलिए Jailer साहब क्या करते हैं, अगर वो कोई गड़बड़ करे तो उसे गाड़ी बना के पूरे जेल के चक्कर लगवाते हैं।
गुरु बड़ा मजा आएगा गुरु, Jailer साहब तो रंगबाज निकले।
कोई मजा नहीं आएगा। आसार अच्छे नहीं लगते। Jailer बड़ा ही सनकी आदमी है, समझे?
हाँ गुरु, हाँ गुरु, मुझे भी ये लगता है।
बड़े ही सख्त मिजाज का आदमी है।
ठीक कहा तुम दोनों ने, Jailer साहब रंगबाज भी हैं और सख्त मिजाज भी।
हुँ?
चलो तुम दोनों मेरे साथ चलो।
कहाँ?
अरे मेरे मुन्ना, ये जेल है, यहाँ ज्यादा सवाल नहीं करते। Jailer साहब ने तुम दोनों को बुलाया है, चलो अभी।
मैं तो नहीं जाऊंगा।
आ, सुना नहीं तूने? ये जेल है, चलो।
हाँ चलूंगा।
हाँ, जाओ जाओ जाओ।
तुम्हारा नाम क्या है?
चलो अभी।
जरा पानी मिल जाता तो अपना मुंह धो लेता ना मैं।
मुंह धो लेता।
बड़ी अजीब बात है।
हाँ।
अरे गार्ड भैया, ये जेल में कुछ कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है क्या?
हाँ?
मतलब कोई सिंडिकेट फिंडिकेट बना है क्या? वो क्या है ना कि हम भी काम कर लेते और चार पैसे कमा लेते।
ओए, ये सब क्या बक रहा है?
वो जो पत्थर लेके गया वो।
ओ <laughs> अरे उसे सजा मिली है, वो तो स्टोन मैन है ना, वो पहले पत्थर मार के लोगों का खून करता था, इसलिए Jailer साहब ने उसे पूरा दिन पत्थर ढोने का काम सौंपा है।
हाँ हाँ, तुम अपना सामान संभाल के रखना।
हाँ?
मैंने कहा था ना आसार अच्छे नहीं लग रहे। हमें बुलाया है, इसका मतलब जरूर कुछ गड़बड़ है।
गुरु मुझे भी माहौल ठीक नहीं लग रहा, आप सही बोलते हो बिल्कुल।
तू मेरा एक काम करेगा? एक मिनट,
एक मिनट।
हम्म
तू मेरा एक काम करेगा क्या?
हाँ गुरु।
अगर मैं जेल से जिंदा नहीं निकल पाया तो तू मेरी किंकू से, आह पूरी बात तो सुन ले।
हाँ, वो नहीं कर पाऊंगा गुरु।
तू मेरी किंकू से कहना, भाभी गुरु ने चाहा था कि शादी के बाद तुम्हारे साथ घर बसाएं।
हाँ हाँ हाँ,
सुबह सुबह मानिक तला के बाजार जाकर सस्ती ताजी मछलियां खरीदें और शाम के वक्त लुंगी पहन के सोफे पे बैठ के टीवी के सामने भजिया खाते हुए पुरानी हिंदी फिल्में देखें।
ब्यूटीफुल। पुरानी हिंदी फिल्मों के गाने।
हैं?
गुरु ये लुंगी वाली बात मैं नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मैं भाभी की चॉइस जानता हूं ना।
क्यों?
हम्म हाँ
हे, अभी चलो। हाँ।
हाँ चल रहे हैं ना।
हाँ।
ए, ए तूने फट से मुझे ना क्यों बोला?
गुरु मैं वो तुमको नहीं बता सकता, नहीं वो मुश्किल है।
क्यों?
गुरु जल्दी चलो, Jailer साहब बुला रहे हैं।
ए,